शोशल मीडिय और इंफ्लूएंसेज के इस डिजिटल जमाने में ब्यूटी प्रोड़क्स की डिमांड लगतार बढ़ रही है और भारत भी इस दौड में पीछे नहीं है देश में कुछ साल से ब्यूटी और प्रोड़क्स की खपत लगतार बढ़ रही है अगले 5 साल इसकी ग्रोध दुनिया में सबसे ज्यादा करीब 10% रहेगी ये हम नहीं बलकि स्ट्राटेजी कंसल्टन्ट रेट सीक और पीक एक्सफी ने त्योहारों से पहले अपनी रिपोर्ट में दावा किया है रिपोर्ट के मताबिक साल 2007 में भारत का बीपीसी मारकेट रगभग 2.5 लाग करोड रुपे के होने का अनुमान है तब तक 55 लाग करोड रुपे के इस गलोबल मारकेट में भारत के हिस्सेदारी 5% से ज्यादा हो जाएगी इस बीच fast moving consumer goods बनाने वाली कमपनियों के मुकाबले प्यॉर प्ले यानि सिर्फ बीपीसी प्रोड़क्स बनाने वाली कमपनियों की बाजार में हिस्सेदारी बढ़हेगी साल 2022 में ये 33% थी जिसके साल 2027 में बढ़कर 42% होने का अनुमान है आएए आंकडों के जरीए समझते हैं किस देश का beauty products market में कितना share होगा इस list में 10% के साथ सबसे आगे भारत होगा दूसरे नमबर पर 8% market share के साथ इंडोनेशिया फिर तीसरे नमबर पर वारी होगी 7% के साथ चीन की fourth on the list is Brazil with 6% share और America 5% share मतलब इस मामले में भारत की अमारिका से दो गुनी और चीन से देड़ गुनी ग्रोथ होगी Red Seer और Peak XP के मताबिक डेश में भी beauty और personal care पर प्रतिविक्ति खर्च सालाना 1162 रुपे है जबकि अमेरिका में ये रकम बढ़कर 26,000 रुपे है मतलब हम beauty product पर अमेरिका से 22 गुना कम कर्च करते हैं और इस लिहाज से beauty market में भारत के लिए आने वाले समय में कई बड़ी संभावनाएं छिपी हो सकती है